घर में रखे हुए अनाज को और सामान को ख़राब होने से कभी भी नहीं बचा पाएँगे यदि हम उसकी देखभाल सही समय पर और सही तरीके से नहीं करते हैं। Hello friends, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ बढ़िया होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे और सभी लोग होली पर खूब सारा आनंद लिए होंगे। सो friends, आज का ब्लॉग शुरू करने से पहले हमारी तरफ से आप सभी लोगों को होली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। और जिन्होंने हमारे चैनल को subscribe किया है, हमारे ब्लॉग देखते हैं, हमारे टिप्स एंड ट्रिक पसंद करते हैं और सबसे ज़्यादा जो हमारे ऊलन कपड़े फोल्ड करने का आइडिया है जो लोग पसंद करते हैं और देखते हैं, उन सभी लोगों को हमारी तरफ से हैप्पी होली। आप सब लोग कैसे हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपकी होली कैसी रही। तो चलिए Friends, देखते हैं आज के टिप्स एंड ट्रिक। अभी सीज़न चल रहा है त्योहारों का, होली के बाद नवरात्रि आएगी तो हमारे किचन में ड्राई फ्रूट तो रहते ही हैं। मूंगफली में फफूंदी बहुत जल्दी लगती है और कीड़े भी लग जाते हैं और डिब्बे में चींटियाँ आ जाती हैं। तो चाहे तो आप ये साबुत नमक के टुकड़े डाल सकते हैं यदि आप इसे व्रत में नहीं खाते हैं। कुछ लोग ये वाला नमक नहीं डालते हैं क्योंकि व्रत में मूंगफली खाते हैं, तो आप इन्हें धूप में खूब अच्छी तरीके से सुखा लीजिए, उसके बाद इसे स्टोर करिए तो इसमें ना ही चींटियाँ लगती हैं और ना कीड़े पड़ते हैं, ना ही फफूंदी लगती है। और ये जो हमारा मखाना है इसमें भी चींटियाँ तो ज़्यादा नहीं आती हैं, लेकिन हाँ इसमें कीड़े पड़ जाते हैं, घुन वगैरह भी लग जाते हैं। तो इन्हें आप थोड़ा सा भून करके रखिए तो इसमें कीड़े नहीं लगते हैं, या फिर आप इसमें नमक डाल करके रख सकते हैं। अगर आप व्रत में नहीं खाते हैं तो नमक के टुकड़े ज़रूर इसमें डाल करके रखें। सूखी हुई गुलाब की पंखुड़ियाँ चाय का स्वाद बढ़ा देती हैं और यदि खड़े मसालों के साथ थोड़ा सा इन्हें शामिल करते हैं तो खाने का स्वाद बढ़ जाता है। लेकिन इन्हें सही ढंग से स्टोर करना बहुत ज़रूरी है। ज़रा सी भी इसमें नमी रह जाती है तो सारी ये रोज़ पेटल ख़राब हो जाती हैं। अभी ठंडी के मौसम में हमने इन्हें घर में ही बनाया था, तो आप इसे घर में आसानी से बना सकते हैं। इसका video हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगा, अगर देखना चाहते हैं तो आप चैनल को subscribe कीजिए और इस video को like ज़रूर कीजिए। तो चलिए इनको सुखा लेते हैं। ये जो कॉटन के बैग होते हैं इनके अंदर हमने डाला है क्योंकि इन्हें डायरेक्ट धूप में ऐसे नहीं रखते हैं थाली में या किसी कपड़े के ऊपर डाल करके। ये ज़्यादा सूख जाती हैं तो इनकी खुशबू भी चली जाती है और इनका कलर भी थोड़ा सा निकल जाता है। इसीलिए इस ट्रिक से इसको सुखाते हैं तो ये सूख भी जाती हैं, इसमें नमी नहीं रहती है और ये ख़राब भी नहीं होती हैं। जितना भी हम सामान मार्केट से लेकर के आते हैं इसको स्टोर करने से पहले एक बार कड़ाके की धूप में इन्हें सुखा ज़रूर लेते हैं। होली के टाइम पर घर में भी चिप्स कचरी पापड़ बनाते हैं और मार्केट से भी लेकर आते हैं तो इन्हें अच्छे तरीके से धूप में सुखा लेते हैं, उसके बाद स्टोर करके रखते हैं तो कीड़े घुन भी नहीं लगते हैं और जब इन्हें तेल में फ्राई करते हैं तो ये बहुत अच्छे से फूल जाते हैं। इनमें करारापन थोड़ा सा ज़्यादा आता है। अगर नमी रह जाती है तो ये सही से फूलते भी नहीं हैं और खाने में इतने ज़्यादा क्रिस्पी भी नहीं लगते हैं। तो इन्हें जब भी मार्केट से लाएँ या घर में बनाएँ तो धूप में बहुत अच्छे से इन्हें सुखाएँ, उसके बाद ही इन्हें तेल में फ्राई करें तो ये ज़्यादा फूलते हैं और क्रिस्पी बनते हैं। अभी सर्दी के मौसम में ये सारा सामान इतना ज़्यादा सुरक्षित रखने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि ख़राब नहीं होता था, लेकिन गर्मी का मौसम आते आते और उसके बाद फिर बारिश, ये सारा सामान ख़राब होने लगता है। कई बार पैकेट सही से बंद नहीं होता है तो इसमें चींटियाँ घुस जाती हैं और नमी लग जाती है, जिससे इसमें फफूंदी और कीड़े सब कुछ लग जाता है और ये हमारी किशमिश ख़राब हो जाती है। इस बार हमने ज़्यादा किशमिश ली थी और पैकेट सही से बंद नहीं होता था, तो बाहर पड़े रहने से इसकी हालत ही देखिए ऐसी हो गई, सारा किशमिश काला हो गया है, जबकि ये इसी तरीके का ग्रीन किशमिश था। तो ऐसा ना हो इस बार, इसीलिए पैकेट को सही ढंग से बंद करेंगे। कई बार ये जो पैकेट है ऊपर का काम नहीं करता है जिप, और ये सही से बंद नहीं होता है, तो इसे हम अलग से डिब्बे में इस तरीके से डाल कर रखते हैं और हमेशा इसे फ्रीज़ में लगा कर रखते हैं। गर्मी के दिनों में हमारे किचन में रखा हुआ थोड़ा-थोड़ा जो अनाज, आटा, दाल, चावल है, इनमें चींटियाँ भी बहुत जल्दी घुसती हैं और कीड़े भी लग जाते हैं, घुन वगैरह ये सब कुछ बहुत परेशान करता है। अब जो थोड़े-थोड़े बचे हुए आटे हैं इसमें ये साबुत नमक के टुकड़े डाल देते हैं, इससे इसमें घुन भी नहीं लगता है, ना कीड़े पड़ते हैं और ना ही चींटियाँ आती हैं। जितना भी ड्राई फ्रूट है इनको भी हम एक साथ अगर रखते हैं तो इसमें ये साबुत नमक के जो खड़ा नमक है इसके टुकड़े डाल देते हैं। इसमें पीसा हुआ नमक बिल्कुल नहीं डालते हैं। ये जो साबुत टुकड़े हैं तो इसमें नमक शामिल नहीं होता है और कीड़ों से ये सारी चीज़ें सुरक्षित रहती हैं। इस नमक को हमने धुल करके अच्छे से सुखा लिया है, उसके बाद सारी चीज़ों में इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि ये नमक काफ़ी ज़्यादा गंदा होता है जब इसे मार्केट से लाते हैं। ठंडक के मौसम में एक कप चाय और गर्मी के मौसम में एक कटोरी दलिया मिल जाता है तो दिन की शुरुआत अच्छी होती है। गर्मी में हमारे घर में सभी लोग चाय पीना कम पसंद करते हैं और सुबह नाश्ते में दलिया खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। गर्मी के दिनों में घुन, कीड़े और चींटियाँ इसमें लग करके इसको ख़राब कर देते हैं, तो इसमें ये सब कुछ ना हो इसके लिए एक भारी तली की कढ़ाई लेंगे और धीमी आंच पर 10-15 मिनट एक किलो दलिए को भून लेंगे। भूनने के लिए घी तेल का इस्तेमाल नहीं करना है। जब इसे खाने के लिए पकाते हैं उस टाइम इसमें घी दूध का इस्तेमाल करते हैं। अभी दलिया भुन गया है, इसे ठंडा कर लेंगे। अब इसमें कीड़े और घुन नहीं लगेंगे, लेकिन हाँ चींटियाँ आ जाती हैं तो इसे अच्छे से ठंडा कर लेंगे और इसमें नमक के टुकड़े डाल देंगे। इससे इसमें चींटियाँ नहीं आती हैं और ये सुरक्षित रहती है। और जब भी हमें खाने के लिए इसे पकाना होता है तो बार-बार भूनने का झंझट भी नहीं रहता है। थोड़ा-थोड़ा दलिया।
खाने के शौकीन लोग तरह तरह की रेसिपीज़ बनाते रहते हैं और उसके लिए हर तरह का मसाला भी लाते हैं। ये जो पैकेट वाला मसाला है, इन्हें ऐसे ही खुला छोड़ देते हैं तो इनकी खुशबू भी चली जाती है और नमी लगने की वजह से इसमें कीड़े भी लग जाते हैं, मसाले जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो हमारे पैसे ख़राब हो जाते हैं जब इतने बड़े बड़े ये जो पैकेट के मसाले हैं इनको हमें फेंकना पड़ जाता है। तो ऐसा ना हो, इसके लिए देखिए इस ट्रिक से हम रखते हैं तो ये ज़्यादा मसाले सुरक्षित रहते हैं। कई बार ये जो कंटेनर है इसका लिड सही से बंद नहीं होता है तो इसमें हवा घुस जाती है और नमी लग जाती है मसालों में। चाहें तो आप न्यूज़पेपर को इस ट्रिक से बॉक्स के ऊपर रख करके रबड़ लगाइए। इस ट्रिक से ये मसाले बहुत ही ज़्यादा सुरक्षित रहते हैं, इसमें बिल्कुल भी नमी नहीं घुस सकती है। अब चाहें तो इन्हें बाहर ही रख सकते हैं या फ्रीज में इस डिब्बे को लगा करके रख सकते हैं। गर्मी के दिनों में ढेर सारा आटा सुरक्षित रखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है क्योंकि घुन, कीड़े और चींटियाँ सब कुछ परेशान करता है। तो जब भी बड़े से कंटेनर में आटा रखें तो इसमें ये जो धुला हुआ सूखा नमक का टुकड़ा है ढेर सारा नीचे तली में डालें, फिर आटा भर लें, उसके बाद ऊपर भी थोड़ा ज़्यादा मात्रा में डालें और जब भी आटा इसमें से निकाल कर गूँथना हो तो ये टुकड़े वापस इसी में नमक के डाल दें और इस पर ढक्कन लगा दें ताकि इसमें हवा ना लगे। किचन में रोज़ खाने के लिए जो भी अनाज इस्तेमाल होता है उसको साफ़ सुथरा करके रखते हैं ताकि रोज़ रोज़ हमें इसे बीनना और साफ़ करना ना पड़े। लेकिन गर्मी के मौसम में इसमें छोटे छोटे से कीड़े लग जाते हैं, चींटियाँ आ जाती हैं, घुन आ जाते हैं, इसके लिए हमें इसे साफ़ करना पड़ता है। तो जब भी आप चावल स्टोर करें किचन में तो इसमें थोड़ा सा नमक के ये जो टुकड़े हैं ज़रूर डालें और जितना आप ज़्यादा ये टुकड़े नमक के इस्तेमाल करते हैं चीज़ें उतना ज़्यादा सुरक्षित रहती हैं। बस ये नमक काफ़ी ज़्यादा सूखा होना चाहिए, इसमें नमी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, तभी आप इसमें कीड़े लगने से, घुन लगने से और चींटियाँ आने से इसको बचा पाएंगे। तो जब भी आप चावल को डब्बे में स्टोर करें तो इसमें नमक के टुकड़े ज़रूर डालें।
घर में बनाए गए चिप्स, कचरी, पापड़ हों या मार्केट से लाए गए हों, धूप में तो अच्छी तरीके से सुखा लेते हैं, उसके बाद भी इन्हें स्टोर करके अगर रखते हैं तो जब भी इनमें से खाने के लिए निकालते हैं तो इनमें हवा घुस जाती है, नमी लग जाती है और गर्मी में कीड़े पड़ जाते हैं। तो जब भी आप इसमें से पापड़ निकालें उसके बाद इसे न्यूज़पेपर में इस तरीके से ज़रूर फोल्ड करके रखें, इससे इसमें हवा नहीं लगती है, जिससे इसमें नमी नहीं लगती है तो इसमें घुन और कीड़े नहीं लग पाते हैं। ये जो सूखा हुआ चिप्स कचरी पापड़ है इसकी नमी निकल जाती है तो इसमें कीड़े नहीं लगते हैं। बहुत लंबे समय तक ये चिप्स कचरी पापड़ हमारे किचन में सुरक्षित रहता है। लेकिन इसमें गर्मी के दिनों में चींटियाँ घुस जाती हैं, जो छोटी-छोटी सी लाल चींटियाँ होती हैं वो आ जाती हैं जब हम इन्हें खाने के लिए निकालते हैं। कई बार ये जो एयर टाइट बॉक्स होता है इसके अंदर भी घुस जाती हैं। तो ये जो थोड़ा-थोड़ा सा नमक हमने इनमें डाला है इसकी वजह से इसमें चींटियाँ नहीं आती हैं। थोड़ा सा नमक के टुकड़े अगर आप ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो आपकी ये ट्रिक ज़्यादा बेहतर काम करती है।
अब इसे हम इस तरीके से बॉक्स में रख लेते हैं। अब ये थोड़ा-थोड़ा सा है तो इसे हमने बड़े कंटेनर में डाल दिया है, सारा इकट्ठा ही रहता है। थोड़े-थोड़े चिप्स कचरी पापड़ रखने के लिए हमें इस ट्रिक से ढेर सारे कंटेनर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। हमारे किचन में जितनी भी दालें हैं, गर्मी के मौसम में इसमें नमक के टुकड़े ज़रूर डाल करके रखते हैं। ना घुन लगते हैं, ना ही कीड़े लगते हैं और ना ही चींटियाँ। जब भी दाल बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं तो वापस नमक के टुकड़े इसमें ज़रूर डाल देते हैं। बस इसे गीले हाथों से नहीं छूना है, नमक के टुकड़े में गीलापन बिल्कुल नहीं आना चाहिए। सो Friends, हमारे आज के टिप्स एंड ट्रिक अच्छे लगे हों तो चैनल को subscribe और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इसी तरह के ट्रिक देखने के लिए हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।